तो हे गाइस, आज हम बात करने वाले हैं फिर से दो फोन्स की कंफ्यूजन खत्म करने वाले हैं एंड ऑल्सो इस बार iQOO और Realme की बात हो रही है। तो देखो इस वक्त ना ऑफर्स तो हर जगह चल रहे हैं, Amazon के ऊपर भी, Flipkart के ऊपर भी, तो कंफ्यूजन बनी हुई है। Realme GT Neo 3T और iQOO Neo 6 ना ऑन पेपर काफी ज्यादा सिमिलर लगते हैं, तो लोग यहाँ पे कंफ्यूज्ड हैं कि कौन सा फोन पिक करना है, तो आज हम बताते हैं।
तो करना, परेशान हो गए हम लोग 2.5 साल से।
कर रहा हूं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बात करना चाहूंगा कि दोनों फोन्स आते हैं डॉल्बी सपोर्ट के साथ, यानी कि डॉल्बी के डुअल स्पीकर्स देखने को मिल जाते हैं, तो वहां पर आपको मल्टीमीडिया में बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। बट दोनों ही फोन्स के अंदर अंकल जैक जो है वो मिसिंग है, यानी कि खड्डा देखने को नहीं मिलता। बट दोनों ने यहाँ पे अपनी AMOLED displays का फायदा उठाते हुए अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर दे दिया है, जो कि काफी अच्छी बात है। अब देखो दोनों फोन्स का इन हैंड फील जो है ना वो काफी सही होगा, हल्का सा iQOO मतलब 10 ग्राम हल्का है, बट इतना कोई ज्यादा फर्क पड़ेगा नहीं। बट the thing is दोनों ही प्लास्टिक बैग के साथ है, बट यहाँ पे इन हैंड फील दोनों की काफी अच्छी है, मतलब जैसा कि थोड़ा सा ग्लास बैग वाली फीलिंग होती है ना, दोनों फोन्स में वैसी टाइप की देखने को मिल जाती है। ओवरऑल आपको दोनों की फोन्स की लुक्स को देखना है कि आपको बेटर कौन सा लग रहा है। iQOO थोड़ा सा डिफरेंट लगता है, Realme थोड़ा सा डिफरेंट लगता है, दोनों के कलर्स डिफरेंट से है, तो यहाँ पर आप अपनी पसंद से चूज कर सकते हो। देखो डिट्टो डिस्प्ले है, मैं देख के हैरान था, मतलब कुछ फर्क ही नहीं डाला। 6.62 इंचेस की डिस्प्ले है, सैमसंग की E4 AMOLED display लगी हुई है, दोनों में 120 हर्ट्ज का यहाँ पे पैनल लगा हुआ है। बट अगर मैं बात करूँ टच सैंपल रेट की तो 360 हर्ट्ज की आती है। बट एक फर्क है जो कि मैं आपको बताना चाहूंगा, जब आप गेमिंग करते हो टच सैंपल रेट को बढ़ा सकते हो। Realme में 1000 हर्ट्ज तक जा सकती है, iQOO में 1200 हर्ट्ज तक जा सकती है। अभी दोनों में इतना कोई बड़ा अंतर है नहीं है, तो गेमिंग में इतना पता नहीं चलता, बट दोनों में ये मैं कह सकता हूं कि टच रिस्पॉन्स जो है ना वो दोनों में ही काफी तगड़ा वाला आता है। दोनों में 1300 निट्स की मैक्स ब्राइटनेस है, HDR10+ का सपोर्ट है, दोनों में Y1 L1 देखने को मिल जाता है। यहां पर आप कंटेंट देखने में दोनों में ही काफी इंजॉय करने वाले हो। दोनों की डिस्प्ले एक जैसी है, दोनों में पंची कलर्स आते हैं, अमेजिंग कंटेंट क्वालिटी आती है। और जैसे कि मैंने आपको बोला था डॉल्बी वाले स्टीरियो स्पीकर्स हैं, दोनों में आपको मजा आएगा। ये अंकल जैक भी डाल देते हैं यार, क्यों सबको अंकल जैक से दुश्मनी है, निकाल देते हैं बाहर। अब देखो पावर के मामले में भी दोनों फोन्स ने ना कोई कमी नहीं छोड़ी है। दोनों ने स्नैपड्रैगन का the most यहाँ पे सक्सेसफुल वाला प्रोसेसर डाला है, स्नैपड्रैगन 870। इस प्रोसेसर के बारे में समझाने की जरूरत है आपको? मुझे नहीं लगता है, क्योंकि स्नैपड्रैगन 870 के बारे में सबको पता है कितना ज्यादा पावरफुल है, कितना ज्यादा कंसिस्टेंट है और कितना ज्यादा मजेदार है। बट एक चीज बात करूंगा, Realme में जो लिक्विड कूलिंग है और जो iQOO की लिक्विड कूलिंग है उसमें थोड़ा सा फर्क है। थोड़ा सा iQOO का लिक्विड कूलिंग सिस्टम बड़ा है और इसी की वजह से यहाँ पे जो हम Realme पे थोड़ा सा लॉन्ग सेशन वाली गेमिंग करते हैं ना, उसमें हल्की सी हीटिंग दिखती है, अप टू 45 डिग्री जाती है। मैं इसको ओवर हीटिंग नहीं बोलूंगा, बट स्टिल यहाँ पे गर्म हो जाता है। बट वो चीज iQOO में देखने को नहीं मिलती, iQOO ठंडा रहता है। बट दोनों में UFS 3.1 use किए गए हैं, दोनों में LPDDR4X देखने को मिल जाती है, ऐप ओपनिंग फास्ट है, रैम में चीजें रहती हैं, दोनों में UI का फर्क है, Realme UI, fun touch UI। अब मैं एक चीज बोलूंगा, UI के मामले में मैं एक सेलेक्ट कर सकता हूं, वो है Realme UI।
फन टच से अभी Realme UI थोड़ी सी बेटर लगती है। फन टच पहले के मुकाबले में बहुत इंप्रूव हुआ है, बट स्टिल मैं कहूँगा Realme UI थोड़ा बेटर निकल के आती है। बट हाँ, Android 12 तो दोनों में चल रहा है, सो लेटेस्ट यहाँ पे देखने को मिल जाता है। बट एक चीज़ बोलूँगा, अगर आप बहुत ज़्यादा लॉन्ग टर्म गेमिंग करना चाहते हो मेरे हिसाब से iQOO better रहेगा। बट अगर आप 1-2 घंटा खेलते हो अपने दोस्तों के साथ, GT Neo 2 में भी सेम केस है, ये देखो मेरे हाथ में है एंड मैं इसके ऊपर भी गेमिंग खेलता हूँ, मैं आराम से 1-1.5 घंटा खेल लेता हूँ, कोई दिक्कत की बात नहीं आती। बट अगर आप बहुत लॉन्ग टर्म सेशन में जाओगे तब भी फ्रेम ड्रॉप्स देखने को नहीं मिलते। और iQOO ने ना 90 FPS unlock करके दिया है, अगर आप BGMI का जुगाड़ हो जाए वापस आ जाए तो, नहीं तो Apex Legends दोनों में ही मजा आता है खेल के। कैमरास भी दोनों में काफी सिमिलर है। मैं आपको बताता हूँ, दोनों में 64 मेगापिक्सल का कैमरा लगा है, 8 मेगापिक्सल का वाइड लगा है, 2 मेगापिक्सल का फालतू कैमरा लगा है। एंड यहाँ पर फर्क यह है कि iQOO ने OIS implement करके दिया है। अब OIS बहुत हेल्प करेगा लो लाइट सिचुएशंस में, जब आप लो लाइट में फोटो खींचने जाओगे तो iQOO में थोड़ी सी बेटर आती है। अब डे लाइट में दोनों ही बढ़िया फोटो खींच लेते हैं, बट थोड़ा सा iQOO better निकल कर आता है, थोड़ा सा बेटर है, ज्यादा नहीं बोलूंगा। GT Neo 3T भी अच्छी फोटोज खींचता है, बट लो लाइट में iQOO के पास एडवांटेज है, ब्लर नहीं मारता। वीडियो कैपेबिलिटीज के बारे में बात करें तो EIS OIS मिल के यहाँ पे iQOO में थोड़ी सी स्टेबिलिटी ज्यादा अच्छी मिल जाएगी, और फ्रंट कैमरा पे भी मेरे को थोड़ा सा बेटर लगा। देखो iQOO में ना 4700 mAh की बैटरी मिल रही है, बट Realme में 5000 mAh की पूरी बैटरी मिल रही है, बट दोनों में 80 वाट्स का चार्जर है। अब यहाँ पे हल्का सा iQOO में फास्ट लगेगा क्योंकि थोड़ी सी कैपेसिटी कम है, बट अगर मैं बैटरी बैकअप के बारे में बात करूं, हल्का सा Realme का बैटरी बैकअप ज्यादा है, not due to capacity. Realme UI बहुत अच्छे से ऑप्टिमाइज है बैटरी बैकअप के लिए, सो हल्का सा ज्यादा मिलता है। अब ओवरऑल अगर मुझे पिक करना हो, अगर आपको जो डील सस्ते में मिल रही है पहली बात तो वो वैल्यू फॉर मनी हो जाएगी, ठीक है। बट ओवरऑल अगर मैं देखूँ ना तो यहाँ पे मुझे iQOO Neo 6 थोड़ा सा ज़्यादा वैल्यूएबल लगता है। तो मतलब अगर आपको ज़्यादा फर्क नहीं पड़ रहा तो आप iQOO Neo 6 के साथ जा सकते हो। अगर आप कंफ्यूज थे ना कि दोनों बजट अलाउ कर रहे हैं क्या करूं, तो मैं iQOO की तरफ थोड़ा सा ज़्यादा शिफ्ट हो रहा हूँ due to its camera versatility. Camera में OIS मिल जाता है, थोड़ा अच्छा है, और डायनेमिक रेंज में थोड़ा सा ज़्यादा बढ़िया है। इवन ये गेमर्स के लिए भाई, मैं जैसे कि मैंने बोला 90 FPS अगर BGMI वापस आ जाती है लौट के, तो जैसे कि मेरे करण अर्जुन आएंगे वैसे BGMI वापस आती रहती है, तो आप वहाँ पे गेमिंग के लिए iQOO को देख सकते हो। तो मुझे आप कमेंट्स में बताना दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आपको ज़्यादा बेहतर लग रहा है आपके लिए, और आप कौन सा चूज करने वाले हो या फिर कोई और कर रहे हो तो वो बता देना। बाकी मैंने कल Pixel 6 से और यहाँ पे सेकंड फोन कौन सा था हमारे पास, वो था Samsung Galaxy S21 FE, दोनों का कंपेरिजन डाल चुका हूँ, वो जरूर से चेकआउट कर लेना। मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, ख्याल की guys, love you, bye bye.